Hello friends, Jagruti's veg food में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागृति भट्ट। आज हम बनाएँगे एकदम झटपट बनने वाली चाट ब्रेड कटका की चाट। तो यहाँ पे हमने ब्रेड की दो पाँव लिए हैं, उसको हमने स्लाइस में कटिंग कर लिया, चार स्लाइस हो गए। अभी इसे बटर से हम सेक लेंगे। तो इसमें नीचे की साइड हमने बटर ऑलरेडी लगा दिया है, ऊपर की साइड बटर लगा के इसे पलट लेंगे। तो इस तरह अच्छे से इसे बटर के साथ रोस्ट करेंगे। क्रिस्पी वगैरह नहीं करना है फ्रेंड्स, बस अच्छे से थोड़ा रोस्ट कर लेना है हमें। तो ये ब्रेड की स्लाइस को दोनों साइड से अच्छे से हमने रोस्ट कर लिया। तो आइए फ्रेंड्स, हम बनाना शुरू करते हैं। तो ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पे हमने आलू, धनिया पत्ते, बेसन सेव, प्याज, यहाँ पे टमाटर, मूंगफली के दाने रोस्ट किए हुए और तीन चटनी ली है हमने, कॉर्नफ्लोर की चटनी, इमली की चटनी और राजकोट की फेमस चटनी जो आती है वो ली है, अनारदाना, हरी मिर्च हमने बारीक चॉप की है और यहाँ पे हमने लिया है नमक, ज़रूरत के हिसाब से डालेंगे। तो ब्रेड जो हमने रोस्ट करके ली थी उसको हमने थोड़े थोड़े छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया। इसके ऊपर हम तीनों चटनी डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से डालें, जितना आप टेस्टी बनाना चाहते हैं और जितना आप चटनी वगैरह पसंद करते हैं उस तरह से। यहाँ पे एक एक चम्मच हमने डाला है और प्याज और टमाटर डाल देंगे। अभी हमने बॉईल किए हुए आलू लिए हैं, एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं, वो डालेंगे। मूंगफली के दाने डालेंगे और हरी मिर्च हमने बारीक टुकड़ों में काट लिया है वो डालेंगे। ऊपर से थोड़ी सी चटनी हम और लगाएंगे। थोड़ा सा नमक हम स्प्रिंकल करेंगे। आलू वगैरह वैसे तो हमने नमक के साथ बॉईल किया है, पर चाट में थोड़ा नमक ज़्यादा होता है फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा डालेंगे। धनिया पत्ते, अनार के दाने और बेसन की सेव डालें। ऊपर से थोड़ी सी चटनी और डालेंगे।
तो जब भी मन हो एकदम झटपट बन जाने वाली चाट है फ्रेंड्स और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक बार ये चाट आप ज़रूर ट्राई करें। तो देखो ये तीनों चटनी हमने थोड़ी थोड़ी फिर से डाल दी। एकदम चटपटी चाट हमारी बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ Jagruti's veg food पर शेयर करें। बताएँ कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.